हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Mech-Tech में। चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो। मेरा चैनल बनाने का मेन मकसद सिर्फ आपको टेक्निकल इश्यूज के बारे में जानकारी देना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको swift गाड़ी दो हज़ार पंद्रह मॉडल के एम I D के बारे में जानकारी दूंगा। इसके अंदर क्या मीटर किस काम आता है और क्या सिग्नल किस काम आता है मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले अपने स्टार्ट करते हैं temperature मीटर से। टम ये है temperature मीटर, ये इंजन के temperature के बारे में हमें जानकारी देता है। फिर आता है R P M meter, ये इंजन के आर पी एम के बारे में जानकारी देता है। ये आता है speedometer, ये स्पीड के बारे में हमें बताता है। ठीक है, इसके बाद में अपने चलते हैं हैंड ब्रेक के ऊपर। ये जो साइन है ये हैंड ब्रेक का साइन होता है और जब हैंड ब्रेक को अपने अप्लाई करते हैं तो ये निशान आता है और इसे रिलीज करने पर हैंड ब्रेक को ये निशान चला जाता है। ये निशान है इंजन मोबिलाइजिंग का, जो कि गाड़ी के सिक्योरिटी सिस्टम से संबंधित होता है। इस सिस्टम से कोई भी अपनी गाड़ी को स्टार्ट नहीं कर सकता है। इसके बाद में आता है ये सीट बेल्ट का साइन आता है और ये सीट बेल्ट लगाने पे अपने आप चला जाता है। ये आता है डोर का, कोई भी गाड़ी का डोर खुला हो तो ये साइन होता है। इसके बाद वाला जो निशान आता है वो होता है बैटरी का, ये बैटरी का इंडेक्ट करता है। उसके बाद में जो ये रेड कलर का जो निशान है ये आता है इंजन के अंदर ऑयल प्रेशर का, कि इंजन में ऑयल कितना है। इसके नीचे जो निशान है ये आता है सेंसर के, इंजन में जो सेंसर लगे होते हैं उसके बारे में हमें जानकारी देता है। जब ये सेंसर खराब होते हैं तो ये इंडेक्ट करने लग जाता है मेन स्क्रीन पे जब गाड़ी स्टार्ट होती है। और ये अपना अपना फ्यूल का। उसके बाद में देखो ये छोटी जो डिस्प्ले दी होती है जिसके अंदर ऊपर दिया होता है trips, A trip B trip. इसको अपने जब भी गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो इसको अप्लाई कर सकते हैं। और उसके नीचे होता है किलोमीटर का, कि अपनी गाड़ी कितनी चल चुकी है। और उसके बाद में है नीचे नीचे टाइमिंग का, और ये लेफ्ट और राइट इंडिकेटर के जो निशान आते हैं वो। तो आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो।